नमस्कार, Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारियाँ हम समय समय पर प्रसारित करते रहते हैं। ज्योतिष शास्त्र की हर विधा से संबंधित जानकारी हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। आज भी हम ज्योतिष शास्त्र के एक महत्वपूर्ण अंग अंग सपूर्ण शास्त्र, जिसे हम सामुद्रिक शास्त्र भी कहते हैं, उससे संबंधित एक ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी जिस जानकारी के बल पर आप स्वयं या किसी भी व्यक्ति के व्यक्तित्व व स्वभाव के बारे में आसानी से जान सकते हैं। समुद्र शास्त्र, अंगुसपूरण शास्त्र में एक ऐसी जानकारी दी गई है इतनी महत्वपूर्ण कि यदि आप भली भांति उसे समझ लें तो आसानी से यदि किसी के बारे में आप आकलन करेंगे तो वह सौ प्रतिशत सत्य सिद्ध होगा। भौहें, आंखें की जो ये भौहें बताई गई हैं समुद्र शास्त्र में चार प्रकार से इसका वर्णन किया गया है और व्यक्ति का स्वभाव इन चारों प्रकार की भौहों में सौ प्रतिशत सामने सत्य ही सत्य देखने में आता है। तो हम चारों प्रकार से जो बताया गया है सामुद्रिक शास्त्र में, अंग सपूर्ण शास्त्र में, हम आप लोगों को बताएंगे। पहला बताया गया है, जिस व्यक्ति की स्त्री हो पुरुष हो, दोनों भौहें मिली हुई होती हैं, ऐसे व्यक्ति को सामुद्रिक शास्त्र में चुस्त दुरुस्त चालाक, अपना स्वार्थ सिद्ध करने वाला, मतलबी व अपनी मन की बात दबाए रखने वाला व्यक्ति बताया गया है। बताया गया है कि ऐसे व्यक्ति पर बहुत कम ही विश्वास करना चाहिए। ऐसा व्यक्ति अधिकतर विश्वासघाती होता है। आपका कभी भी बुरे वक्त में वह साथ नहीं देगा, कहीं ना कहीं आपके साथ वह छलावा करेगा। ऐसा अंग सपूर्ण शास्त्र, सामुद्रिक शास्त्र कहता है, जिसकी दोनों भौएं मिली हुई होती हैं। यह तो पहला बताया गया। अब दूसरा बताया गया है जिसकी भौएं धनुषाकार हो, धनुष की आकार की, जैसे भौएं इस तरीके से, ताकि ऐसे मिली धनुष, तो ऐसे व्यक्ति के लिए शुभ बताया गया है। ऐसा व्यक्ति कलाकार, कला प्रेमी, राजनीतिज्ञ, वैज्ञानिक, यानी कि बड़े पदों में विराजमान रहने वाला, दूसरों की मदद करने वाला, विख्यात व लोगों में सम्मानीय होता है। यानी कि जिसकी धनुषाकार भौएं हैं, वह अपने जीवन में कुछ न कुछ उल्लेखनीय कार्य अवश्य करता है, दूसरों का वह प्रिय रहता है और हमेशा ही कुछ न कुछ शुभ ही वह करता है, लोगों का भला ही वह करता है। तो धनुषाकार जिसकी भौएं हैं उसे शुभ बताया गया है। तीसरा बताया गया है जिस व्यक्ति की, यानी कि स्त्री हो पुरुष हो, भौएं जो होती है मोटी होती है, भौएं अक्सर बहुत मोटी लगती है, तो ऐसे व्यक्ति को कठोर क्रूर प्रवृत्ति का बताया गया है, विलासी भोग प्रवृत्ति का बताया गया है, हर प्रकार के भोग को भोगने वाला बताया गया है जिसकी मोटी भौहें है, वह दूसरों पर अपना अधिकार जमाने वाला बताया गया है, दूसरों को दबा कर रखने वाला बताया गया है, यानी कि जिसकी मोटी भौहें हैं, ऐसे व्यक्ति से हमेशा बचना चाहिए, ऐसा व्यक्ति डरावना होता है। ऐसी व्याख्या सामुद्रिक शास्त्र में की गई है मोटे भौं वाले व्यक्ति की, कठोर किस्म का, क्रूर किस्म का, विलासी भोगी किस्म का, वह दूसरों को दबा कर रखने वाला, वह दूसरों को दंड देने वाला, ऐसी ऐसी व्याख्या की गई है। यानी कि क्रूर प्रवृत्ति ऐसे व्यक्ति की रहती है जिसकी मोटी भौहें होती हैं। चौथा बताया गया है कि जिस व्यक्ति की भौहें, अंग सप्रण शास्त्र कहता है जिस व्यक्ति की भौहें अत्यधिक पतली हों तो ऐसा व्यक्ति सरल सामान्य जीवन जीने वाला होता है, शांत स्वभाव का होता है, दब्बू किस्म का होता है, हर किसी के आगे दबने वाला होता है, सामान्यतः अपना कार्य निकल निकालने वाला, सरलता से जीवन जीने वाला होता है। तो इस तरीके की जो व्याख्या है सामुद्रिक शास्त्र अंग सप्रण शास्त्र में भावों के बारे में की गई है और बताया गया है कि ऐसी भौएं यदि व्यक्ति की हो तो व्यक्तित्व तो इसी तरह का होता है और यह सौ प्रतिशत कटु सत्य है। और आप भी इस बात को चेक कर सकते हैं, जिसकी भौएं दोनों मिली हुई हों, धनुषाकार हों, मोटी हों या पतली हों, चार का वर्णन आया हुआ है। पूर्व में भी हम मिली हुई भौं के बारे में जो हमने देखा था, पढ़ा था उस समय पे, वो लेके आए हुए थे। आज से करीब तीन वर्ष पूर्व की बात है, काफ़ी प्रचलित हुआ रहा। तो आज भी यह एपिसोड काफ़ी महत्वपूर्ण है। उसके पश्चात आज दोबारा आए आप लोगों के लिए हम लेके आए हैं। अत्यंत महत्वपूर्ण जानकारी थी, हमारे को ये मिली, हमने तो हमने कहा क्यों ना आप तो आप लोगों तक यह जानकारी पहुंचाई जाए। तो जानकारी पसंद आए तो ज़रूर आगे बढ़ाकर आप इसे शेयर कर सकते हैं। नए लोगों से आग्रह रहता है कि जुड़िए Gayatri jyotish Kendra के साथ, हर विधा से संबंधित जानकारी आप लोगों को देखने को सुनने को मिलेगी। तो मिलेंगे ऐसी किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार। जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।